हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ दाल की रेसिपी। ये dhova urad की दाल आज मैं बना रही हूँ और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। और अपनी एक फ्रेंड की डिमांड पर आज मैं रसोई की एक टिप्स भी आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। मेरी एक फ्रेंड की डिमांड आई है कि आप रसोई की टिप्स भी शेयर कीजिए, तो आज मैं उन्हीं की डिमांड पर रसोई का एक टिप्स भी शेयर करूँगी आप सभी के साथ। तो ये दाल से जुड़ा हुआ टिप्स है, वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है, बहुत ही अच्छे से, क्योंकि इसमें बहुत सारा पाउडर से निकलता है, तो इसे बहुत ही अच्छे से धोना है, बहुत ध्यान से। दाल धोने से पहले ही मैंने कुकर में पानी चढ़ा दिया था। तो पानी डालना है दाल में छः से सात गुना, तो लगभग छः सात गुना पानी डाल के पहले ही पानी को कुकर में डाल देना है और जब पानी में अच्छे से उबाला जाए तो उसके बाद दाल को उसमें डालना है। अब हम डाल देंगे दाल में नमक। नमक डालना है स्वाद अनुसार। उसके बाद दाल में उबाल आएगा तो हमें वो उबाल निकाल देना है। देखिए, ये उबाल बहुत सारी बीमारियां बनाता है शरीर में, तो इस उबाल को निकाल देना है। उबाल बहुत ही हार्मफुल होता है बॉडी के लिए। तो दाल आप कोई भी दाल बनाएं, कभी भी बनाएं, तो उसका उबाल ज़रूर निकालें। उबाल निकालने के बाद ही ढक्कन बंद करें। ये देखिए कितने झाग आए हैं, तो ये सब हमने निकाल दिया अच्छे तरह से। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी, और हल्दी डालने के बाद हम ढक्कन को बंद कर देंगे। अभी मैंने हल्दी डाल दी है। तो चलिए, अब जिस खास टिप्स की मैं बात कर रही थी, अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी वही। तो कुकर के ढक्कन को बंद करने से पहले क्या करना है कि कुकर की सीटी जो का जो अंदर वाला पार्ट होता है उस पर इस तरीके से लगा देना है सरसों का तेल या कोई भी चिकनाई। तो इससे क्या होगा कि हमारी जब भी हम कभी दाल बनाते हैं तो देखिए मोस्ट ऑफ दी सभी की दाल का पानी कुकर के ढक्कन के ऊपर आ जाता है और उससे क्या होता है, हमारा ढक्कन बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और दाल का पानी भी निकल जाता है। तो कुकर के ढक्कन की सीटी के अंदर की साइड और कुकर की रबड़ पर लगा देना है चारों तरफ सरसों का तेल और फिर ढक्कन को बंद करना है। तो इससे आपका ढक्कन बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और बिल्कुल भी उबाल बाहर नहीं आएगा। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब कर देंगे हम ढक्कन को बंद और दो सीटी लगाने के बाद पाँच से सात मिनट बिल्कुल धीमी आंच पर इसे पकने देंगे। ये दाल बहुत ही जल्दी पक जाती है, तो दो सीटी में ही हो जाएगी। अभी मैं आपको दिखा दूंगी, सीटी लगने के बाद भी पानी बिल्कुल भी ऊपर नहीं आएगा। ये हमारे कुकर में अभी सीटी लग चुकी है, तो बिल्कुल भी बाहर पानी नहीं निकला है दाल का। ये देखिए ढक्कन हमारा बिल्कुल साफ़ है और ये देखिए अब हमारी दाल भी परफेक्ट एकदम पक चुकी है। तो अब दाल को फ्राई करने की तैयारी कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने दो से तीन टमाटर ले लिए हैं, बिल्कुल बारीक बारीक काट लिए हैं। दो हरी मिर्च को लंबा लंबा काट लिया है, थोड़ा सा डाल लिया है अदरक। यहाँ पर मैं लहसुन प्याज का यूज नहीं कर रही हूँ। तो अब फ्राई करने के लिए एक कटोरी ले ली है मैंने, उसमें डाल दिया सबसे पहले मेथी दाना। देखिए ये दाल का तासीर ठंडा होता है, इसीलिए इसे मेथी दाने से फ्राई करते हैं। और थोड़ा सा डाल दूँगी जीरा।
दो डाल दूँगी साबुत लाल मिर्च। ये दाल थोड़ी सी तीखी अच्छी लगती है तो इसलिए लाल मिर्च। और ये ले लिया मैंने करी पत्ता। तो ये मैंने फ्राई करने के लिए डालने के लिए ले लिए हैं सामान। आप कढ़ाई में सबसे पहले चढ़ा दूँ सरसों का तेल। देखिए दाल को जब भी फ्राई करें तो सरसों के तेल में ही करें, क्योंकि सरसों के तेल में ही उसका अच्छा टेस्ट आता है। तो अब तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने डाल दिया इसमें सामान और अब डाल दूँगी इसमें टमाटर। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और सबसे पहले डाल देंगे इसमें थोड़ी सी हींग। तो ये मैंने हींग डाल दी है। हींग को मिक्स करेंगे, उसके बाद डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक। देखिए नमक हमें इतना डालना है कि जितना हमारे टमाटर के लिए ज़रूरी है, क्योंकि नमक हम ऑलरेडी दाल में डाल चुके हैं। तो नमक इसलिए डालते हैं कि जिससे कि टमाटर जल्दी से पक जाएँगे। ये थोड़ी सी डाल दी मैंने कलर वाली मिर्च। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और टमाटर को अच्छे से मैश कर लेंगे। अभी देखिए टमाटर हमारा अच्छे से मैश हो गया है, कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तो अब इसमें डाल देंगे हम अपनी दाल। ये दाल हमने डाल दी है, अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और दो मिनट तक गैस को चलाने के बाद बंद कर देंगे। अब हमारी दाल तैयार हो चुकी है तो अब हम इसमें डाल देंगे दो चीज़ें लास्ट में और डालने के बाद तुरंत ही ढक्कन को बंद कर देंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे गरम मसाला। देखिए दाल को तैयार होने के बाद जब थोड़ा सा धनिया पाउडर और गरम मसाला आप डाल के बंद करेंगे तो खुशबू बहुत अच्छी आएगी और दाल का टेस्ट भी दुगना हो जाएगा। और अब ये मैंने कटा हुआ हरा धनिया ले लिया है, अब ऊपर से डाल दूँगी इसको। ये हमारी दाल गर्मा गर्म तैयार है सर्व करने के लिए। तो आप भी ट्राई कीजिए एक बार दाल बनाने का ये तरीका। और आप सभी को मेरा तरीका कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much, bye bye.